Hello everyone, this is Dr S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. तो आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे इवोल्यूशन को और 15 से 20 मिनट और मैक्सिमम 30 मिनट में ख़त्म करेंगे। अभी तक इस चैनल में नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को Subscribe करें, जो रेड कलर का बटन है उसे ज़रूर दबाएँ ताकि आप बेहतरीन वीडियो का आनंद ले पाएँ। ऐसे वीडियो आपने कभी भी नहीं देखा होगा, है ना, कभी किसी ने परिकल्पना नहीं किया होगा कि 15 मिनट में इतना भी बेहतर हो सकता है। तो रेड कलर का बटन इसे दबा दीजिएगा और बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आप एक भी मिस ना करें। मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम होगा, जो आज मैं पढ़ाऊंगा आपको ये नोट्स इस टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। अनअकैडमी पे मैं हर दिन सुबह 9 बजे हाई स्कोरिंग चैप्टर पढ़ाता हूँ जो टोटली फ्री है। 8 बजे फुल मॉक टेस्ट एनसीईआरटी पे डिपेंड रहता है, वो भी कराता हूँ। फिर से 8 बजे पीवाईक्यू कराता हूँ, वो भी टोटली फ्री है। और इंडिया के बेस्ट टीम के साथ अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की तैयारी करना चाहते हैं तो 2023 के मेरे बैचेस चल रहे हैं, 2024 के मेरे बैचेस चल रहे हैं। और इस बैचेस से जुड़ने के लिए कोड में Dr S K Singh लगा के 10% का छूट भी ले सकते हैं और 100% डॉक्टर के गाइडेंस में आके पढ़ाई कर सकते हैं। तो आइए इवोल्यूशन से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हिस्ट्री की बात करें तो there is a origin of life and evolution of life. सबसे पहले हम बात करेंगे कि लाइफ आया कैसे और लाइफ किसके ऊपर आएगा, गैलेक्सीज के ऊपर, अर्थ के ऊपर आएगा। तो हम origin of life, evolution of life से पहले हम बात करेंगे कि आखिर गैलेक्सीज कैसे बना। So there is a evolutionary biology which is branch of life sciences which deals with the origin of life, development of the various type of organism upon the earth. Now the origin of universe, and there is a uh, there is a most acceptable theory is called Big Bang theory. इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ऐसा समझा जाता था कि एक कंडेंस मास हुआ करता था। अभी कंडेंस मास जब फटा, जब ये कंडेंस मास जब फटा तो बहुत सारे गैस में कन्वर्ट हो गया and this gas is called nebula. फिर जो नेबुला है धीरे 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 कंडेंस हुआ, उसे काफ़ी कंडेंस होने में काफ़ी वक्त लगा और कंडेंस होकर अलग अलग गैलेक्सीज का निर्माण करा। That is called nebular theory. According to nebular theory Kent और लिपलेस ने दिया था कि ये गैस धीरे धीरे कंडेंस होके अलग अलग गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हुआ, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, यानी अब ये सारे गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हो चुका था। ठीक है, अर्थ बन गया था। अर्थ के चारों तरफ और भी बहुत सारे गैलेक्सीज थे, खासकर सन अर्थ के चारों तरफ परिक्रमा लगाता है। अब हम देखेंगे अर्थ का फॉर्मेशन तो हो चुका है, अब अर्थ के ऊपर लाइफ कैसे आया, and that's called theory of special creation. Theory of special creation बताती है कि लाइफ जो है अपने आप आ गया with the help of God. Life immutable है, जब से आया है और अभी तक कुछ में बदलाव नहीं हुआ है। ऐसा माना जाता है क्रिश्चियन के अकॉर्डिंग कि फर्स्ट मैन एडम थे और फर्स्ट फीमेल ईव थी, उनमें एक्सेसिव रिप्रोडक्शन हुआ और आज के टाइम में जितने भी संसार में लोग हैं इन्हीं के वंशज हैं। According to Hindu Hindu Lord Brahma created the life, first man is Manu and first female is Sharda. और इनमें uh, एक्सेसिव रिप्रोडक्शन हुआ और आज के टाइम में जितने भी ऑर्गेनिज्म इस संसार के ऊपर हैं इन्हीं के वंशज हैं। But science always accept the practical evidence, इसका कोई भी प्रैक्टिकल एविडेंस नहीं था, तो ये फ्लॉप थ्योरी हो गया। नाउ सेकेंड इज कॉस्मोजोइक और थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया। ये थ्योरी बताती है कि लाइफ जो है अर्थ के ऊपर डायरेक्टली डेवलप नहीं हुआ है, लाइफ किसी दूसरे प्लेनेट के ऊपर डेवलप हुआ है in the form of spores, in the form of small particles. They can migrate on the earth, और अर्थ पे आके उन्होंने अलग-अलग लाइफ बनाया। बट क्रिटिसिज्म इज व्हाट कि उस समय का टेम्परेचर इतना ज़्यादा टफ था, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन था, एक्सट्रीम कोल्ड, एक्सट्रीम ड्राइनेस था, तो कोई भी लिविंग स्पोर सर्वाइव नहीं हो सकता था। तीसरा थ्योरी आया theory of spontaneous generation, abiogenesis और ऑटोजेनेसिस। ये थ्योरी बनाती है कि लाइफ जो है अपने आप आ गया from the non living things. दो साइंटिस्ट मॉर्निंग वॉक करने जा रहे थे, अचानक से उन्होंने फ्रॉग देखा और फ्रॉग उछल रहा था, तो उनको लगा कि ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है और लिविंग ऑर्गेनिज्म मड से आया है, मिट्टी से आया है। तो, अ, ऐसा ही, अ, ये बताते हैं कि उस समय का जो टेम्परेचर था वो ए रिड्यूसिंग नेचर था, रिड्यूसिंग का मतलब ऑक्सीजन नहीं था, तभी ही ऐसा हो पाया है। बट, अ, इस, इस, इस थ्योरी को डिस्प्रूव किया हार्वे, हक्सले और स्प्लेनिजी और रेडी ने। अ, थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस ये बताती है कि लाइफ जो है लाइफ से ही आ सकता है, बट इस थ्योरी में एक प्रॉब्लम है कि लाइफ, पहला लाइफ कौन आया, कैसे आया, ये नहीं बता पाया, ठीक है। बट हाँ, ये इन्होंने, अ, इस थ्योरी को तो गलत कर दिया, थ्योरी ऑफ एबायोजेनेसिस को तो गलत कर दिया। ये थ्योरी बताया कि लाइफ जो है लाइफ से ही आ सकता है, omni vivum e vivo, the life arising from the pre existing life, पहले से जो लाइफ है उसी से लाइफ आ सकता है। तो there are lot of experiment. The first experiment is called Redi experiment. इन्होंने तीन जार लिया, एक जार को ओपन रखा, एक जार को पार्शली कवर रखा, एक जार को फुली कवर रखा। जिसको ओपन रखा इसमें इन्होंने रेड मीट रखा और कुछ देर बाद उन्होंने देखा कि उस ओपन जार में बहुत सारे हाउस फ्लाई आ गई। उन्होंने मैगोट लार्वा को प्रोड्यूस किया और मैगोट लार्वा से बहुत सारे और भी हाउस फ्लाई डेवलप हो गई। सेम कहानी इसमें भी हो रही है पार्सली कवर में, बट क्लोज में ऐसा नहीं था। तो उन्होंने रेडी ने बताया कि अगर लाइफ अपने आप आता तो सारा कंडीशन तो तीनों जार में सेम है, तो इसमें लाइफ क्यों नहीं आया, इसमें लाइफ क्यों नहीं आया, इसमें भी तो लाइफ आना चाहिए था, तो इसमें लाइफ आना चाहिए था, इसमें लाइफ क्यों नहीं आया। तो ये, अ, जो है बड़ा प्रश्न था और इससे सिद्ध होता है कि लाइफ जो है लाइफ से ही आ सकता है। एक और पाश्चर का एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने, अ, न्यूट्रिएंट सोल्यूशन लिया, दैट इज अ ब्रॉथ, उन्होंने बॉयल करना शुरू किया। इससे फ्यूम से बहुत सारे एटमॉस्फेयर में जो बैक्टीरिया थे वो स्वान नेक के पास एकत्रित हो गए, बट इस न्यूट्रिशन और ब्रॉथ के अंदर कोई भी बैक्टीरिया नहीं देखा गया। जैसे ही नेक को तोड़ा गया सारे बैक्टीरिया अंदर घुस गए, सारे बैक्टीरिया अंदर घुस गए और माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यहाँ पे देखा गया। तो इससे और सिद्ध होता है कि अगर लाइफ अपने आप आ जाता तो यहाँ पे भी तो आना चाहिए था, बट यहाँ पे इसलिए आया क्योंकि उनको रास्ता मिल गया, यानी पहले से कोई लाइफ आया और उन्होंने एक्सेसिव रिप्रोडक्शन वहाँ पे किया और फिर उससे ये निर्माण हो गया। Now there is a modern theory of Oparin and Haldane theory and this is This is a relevant theory जिससे हमें पता चलता है कि लाइफ आया कैसे है। ये बताती है कि लाइफ जो है बहुत सारे स्टेजेस से आता है। सबसे पहले एटॉमिक स्टेजेस बनता है, फिर मॉलिक्यूलर और simple inorganic compound stage, simple organic compound stage, complex organic compound stage, protobiont और प्रोटोसेल्स। मतलब धीरे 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 एटम कंबाइन होकर मॉलिक्यूल्स बना रहे हैं, फिर सिंपल मॉलिक्यूल्स, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स, फिर प्रोटोसेल्स, प्रोकैरियोट, फिर यूकैरियोट। और इस प्रोसेस में काफी मिलियन वक्त लगा, मिलियन ईयर्स वक्त लगा, और ये धीरे धीरे फिर लाइफ का निर्माण हुआ। तो ये इन्होंने जब हाइपोथेसिस दिया तो उस समय लोगों ने बिलीव नहीं किया क्योंकि ये कैसा हाइपोथेसिस है। बाद में यही है, according to this life, the life originated early earth through the physiochemical process of the atom combining to form a molecules, and this molecules are reactive and they combine to the other molecules, और मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल्स बहुत सारे मॉलिक्यूल्स बन गए। इसे ऐसे समझ सकते हैं कि उस समय सन था, यूवी रेडिएशन था, कोई भी ओजोन नहीं था, सारे मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन मतलब कि सारे एटॉमिक स्टेज में थे, hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen atomic stage में थे। अर्थ का टेम्परेचर अप्रॉक्स 800 डिग्री सेंटीग्रेड था, 800 डिग्री सेंटीग्रेड था। धीरे धीरे हाइड्रोजन हाइड्रोजन से कंबाइन हुआ, नाइट्रोजन से कंबाइन हुआ, पानी बना। First organic inorganic compound is water and C H four is the first organic compound. फिर बारिश हुई, सारे amino acid, fatty acids, glycerol, purine इकट्ठे हुए, purine, fat, carbohydrate, nucleic acid, ये सारे इकट्ठे होकर प्रोटोबायोन, प्रोटोबायोन से प्रोकैरियोट, प्रोकैरियोट से यूकैरियोट, ऐसा बना। तो इसका क्या प्रैक्टिकल एविडेंस है? प्रैक्टिकल एविडेंस, प्रैक्टिकल एविडेंस जो है आ, आ, मिलर, आ, ये मिलर और यूरी का एक्सपेरिमेंट है, ओपरे, ओपरिन एंड हेल्डन का एक्सपेरिमेंट है। मिलर और यूरी ने प्रैक्टिकल एविडेंस इसका किया। तो this is called chemical evolution of life which cannot occur in the present atmosphere, क्योंकि प्रेजेंट एटमॉस्फेयर में ऑक्सीडाइजिंग इन नेचर है, ऑक्सीजन अवेलेबल है, तो इसलिए अभी इस वक्त नहीं किया जा सकता है। और इसमें जेबीएस हेल्डन थे, हॉट डाइल्यूट सूप कहा, प्रीबायोटिक सूप। जब बारिश हुई पूरा गर्म पानी इकट्ठा हो गया, उसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स थे, उसे उन्होंने हॉट डाइल्यूट सूप कहा। Organic molecules accumulate in water because the degradation was extremely slow. Degradation बहुत ही स्लो था क्योंकि ऑक्सीजन नहीं था। आपको पता है कि ऑक्सीजन के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है डिग्रेडेशन प्रोसेस के लिए। Hydrogen atom are most numerous and most reactive in primitive atmosphere. आप देखेंगे हाइड्रोजन बन रहा है, अमोनिया बन रहा है, है ना, पानी बन रहा है, तो the hydrogen is combined with the nitrogen, hydrogen is combined with the hydrogen, and hydrogen combined with the oxygen, they form the various molecules. First hydrogen atom combined with the oxygen to form a water and leaving no free oxygen. इसलिए कोई भी फ्री ऑक्सीजन नहीं था क्योंकि सारे के सारे हाइड्रोजन ऑक्सीजन से कंबाइंड हो गए और पानी बन गया। Hydrogen atom is also combined with the nitrogen to form ammonia. So Hydrogen and ammonia were the probably the first compound in the primitive earth. और ये NEET में क्वेश्चन आया है, पानी और अमोनिया सबसे पहले इस, अ, पृथ्वी पे आए। तो जो भी ये, अ, थ्योरी है उसे प्रैक्टिकल, अ, प्रैक्टिकल प्रूफ किया मिलर और यूरे ने। Urey was the student of the Miller and this Urey, uh, the, the Miller, uh, Miller was the student of the Urey. तो Miller designed the spark discharge apparatus और उन्होंने क्या किया कि इस अपैरेटस को देखिए, इन्होंने ऐसे अपैरेटस बनाया जिसमें चारों गैस को रखा, क्योंकि वो बताते थे कि पहला जो गैस है वो मिथ-, अ, जो पहला मॉलिक्यूल्स है पानी है, अमोनिया है और, अ, मीथेन है। तो इन्होंने लगाया यहाँ पे कंडेंसर का यूज़ किया जिससे हॉट वाटर को बाहर निकाल देते थे, कोल्ड वाटर के अंदर डालते थे। और, अ, ये करीब 7 से 8 दिन तक इन्होंने इस गैस को सर्कुलेट किया। यहाँ पे स्पार्क डिस्चार्ज अपैरेटस लगा दिया, स्पार्क लगा दिया, तो ये आपस में चिपका देते थे और चिपकने से बहुत सारे चिंगारी निकलती थी और सारे ये मॉलिक्यूल्स टूट जाते थे। ये पूरा कांच का बना होता था, तो इसकी इंटीग्रिटी को मेंटेन करने के लिए वो क्या करते थे, अ, ठंडा पानी डालते थे। तो उन्होंने देखा कि कुछ दिन बाद, उन्होंने देखा कि कुछ दिन बाद यहाँ पे लोअर पार्ट पे रेड डार्क फ्लूइड इकट्ठा हो गया and this red dark fluid, this red dark fluid is को एग्जामिन किया गया तो पता चला कि सारे मॉलिक्यूल्स वही थे जो, अ, ओपरिन और हेल्डन ने बताए थे। तो ही pass a mixture through the condenser, he circulate the gases continuous in the way for the 1 week and analyse the chemical composition of liquid inside the apparatus. He found a large number of simple organic, uh, compound including the, uh, amino acids, including the amino acids और, uh, बहुत सारे अमीनो एसिड्स वगैरह, एलिनिन, ग्लाइसिन, है ना, इन सबको उन्होंने देखा। ठीक है, एलिनिन, ग्लाइसिन और एस्पार्टिक एसिड को उन्होंने इसको देखा। तो Miller also provide the compound is the basic of life. Miller ने, अ, उन्होंने बताया कि ये यही एक बेसिक ऑफ लाइफ है। तो बाद में उन्होंने बहुत सारे इन्वेस्टिगेटर आए, उन्होंने बहुत सारे चीज़ों को बाद में रियलाइज़ किया कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है। And he consider that the essential building blockers such as the nucleotide, amino acids, living organism could thus have formed, uh, in a, in a this one, right? Now we are evidence of the evolution. Evidence of evolution के बारे में बात करें तो, uh, the evidence from the anatomy, uh, analogous, homologous organ, uh, vestigial organ, atavism और कनेक्टिंग लिंक। अब एनालोगल, एनालोगस और वेस्ट, uh, होमोलोगस ऑर्गन को याद करने का तरीका क्या है, ऐसे से याद करिए, ऐसे नोड हमारे अंदर होता है, ऐसे नोड से याद करिए और फिर, अ, एच डी में बैठ के, एच डी में बैठ के और, अ, मूवी, अ, आप देख सकते हैं, एसी में बैठ के आप मूवी आराम से देख सकते हैं। तीन वर्ड आपको याद करना है, ऐसे, ऐसे मतलब ऐसे नोड, एसी, एसी में बैठ के एच डी मूवी देखेंगे। अब देखिए इस ऑर्गन को अगर आपको पहचानना है तो कैसे आप पहचानेंगे, तो see the function first, see the function first, see the function first, function first. अब अगर फंक्शन सेम हो तो वो एनालोगस ऑर्गन होगा, अगर एनालोगस होगा तो कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को शो करेगा, right. See the, see the function first, अगर फंक्शन सेम है तो एनालोगस ऑर्गन, अगर फंक्शन डिफरेंट है तो होमोलोगस ऑर्गन, और होमोलोगस ऑर्गन डाइवर्जेंट को शो करेगा। अगर आप इतना समझ गए तो समझिए कि आपका काम हो गया। तो analogous organ, the origin is different and the function is same. The organ which have a similar functions but have the different structure, detail and origin of the analogous organ, right? Analogous organ show the convergent evolution. Fins of fishes and fins of flippers. Fins और flippers का काम क्या है? तैरना। See the function first, the function is same. The function is same, then the analogous organ, analogous organ show the convergent evolution. That's all. कोई भी आप एग्जांपल देख ले, देख लीजिए, sweet potato and potato. See the function first, the potato and sweet potato, the function is same, they are storage for the food material, they are storage for the starch. See the function first, if the function is same, then the analogous organ, analogous organ show the convergent evolution. Eye of octopus, eye of mammal, eye का काम है देखना। See the function first, the function is same, then the analogous organ, analogous organ show the convergent evolution. Sting of honeybee and a scorpion, function same है। Wings of birds और wings of insect, जितने भी wings होते हैं सबका काम है उड़ना। तो see the function first, function is same, then analogous organ, analogous organ show the convergent evolution. Homologous organ, so organ which have a same fundamental structure but different function is called homologous organ. Homologous organ divergent evolution को show करते हैं, है ना। See the function first, thorns और tendril. Thorns का मतलब होता है कांटा, थॉर्न्स का मतलब होता है कांटा, टेंड्रिल का मतलब पतला पतला होता है जो कि आप सपोर्ट देंगे तो उसके ऊपर क्लाइंब कर जाएगा। Function is the different, function is the different. See the function first, if the function is same then the analogous organ, but the, here the function is different, then the homologous organ, homologous organ show the convergent, uh, divergent evolution. Thorns आप देख पा रहे हैं इस डायग्राम में थॉर्न्स कैसे हैं, टेंड्रिल कैसे हैं। Forelimb of frog, lizard, pigeon, mole, bat in NEET में आया हुआ है। फोरलिम्ब मतलब आगे वाला हाथ, तो हमारा हाथ किसी को पकड़ने में होता है, फ्रॉग का काम उछलने में होता है, लिजार्ड का काम क्रीपिंग में होता है। The see the function first, function is not a same, तो there is a homologous organ, homologous organ show the divergent evolution. तीन वर्ड में पूरा का पूरा चार नंबर आप बटोर सकते हैं। वेस्टिजियल ऑर्गन ऐसे ऑर्गन होते हैं जो हमारे शरीर में तो प्रेजेंट होते हैं बट काम नहीं करते हैं। काम इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि हम इनसे काम नहीं लेते हैं। हमारे पूर्वज इनसे काम लेते थे बिकॉज हमारे ancestor they feed on the raw material. आग का आविष्कार नहीं हुआ था, फायर का डिस्कवरी नहीं होती है, तो there are lot of organ, और उसमें सिविलाइजेशन नहीं आया था, तो कपड़े नहीं पहनते थे, तो उनके बॉडी के हेयर जो है इंसुलेटर की तरह काम करते थे, बाहर का हीट अंदर नहीं आता था, अंदर का हीट बाहर नहीं जाता था। But nowadays we are civilized, there the development of the fire, we are not eat raw material most of the time, इसलिए सारे ऑर्गन अब काम नहीं करते हैं। Example, nictitating membrane of eye, muscle of pinna, vermiform appendix, and here is a diagram which show uh, the structures.
Caudal vertebrae, third molar vertebrae, hair on the body, nipples of the male are not functional. Atavism का मतलब होता है कि कुछ एंसेस्टर कैरेक्टर, हमारे पूर्वज के कैरेक्टर अभी इस वक्त अगर आ जाएं एडवांस फॉर्म में तो उसे हम एटाविज्म कहते हैं, ठीक है। That is called caudal tail और लॉइन बेबी ऑफ रसिया। आप देख पा रहे हैं उसके शरीर में पूरा का पूरा बाल ही बाल है। Power of moving pinna, greatly developed teeth, long dense hair, short neck of baby, additional mammary gland of the female is also example. Connecting link का मतलब ये होता है कि अगर कोई एक ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर दोनों, दो, मतलब कि मान लीजिए कि ए है, बी है और सी है। बी जो है ए के भी इसके अंदर कैरेक्टर है, सी के भी कैरेक्टर हैं, बी के पास ए के भी कैरेक्टर हैं और सी के भी, सी के, सी का भी कैरेक्टर है, तो B is called connecting link between A and C. So this is a connecting link. तो Euglena is connecting link between plant and animals, Protospongia between protozoa and Porifera, Neoplania between Annelida and Mollusca, Peripatus, Peripatus is Annelida, Arthropoda, lungfish is between fish and amphibian, Archaeopteryx is living fossil, they are connecting between reptiles and birds. Now they are adaptive radiation. Adaptive radiation is same as divergent evolution. You know very well, divergent is what HD, so there is a homologous organ. तो ये होमोलोगस ऑर्गन है। डार्विन फिंचेस, डार्विन फिंचेस से यहाँ से देखेंगे जब डार्विन गए थे तो they are evidence of biogeographical, biogeographical evolution, क्योंकि और जिस जहाज पे बैठ के गए थे एच एम एस बीगल थे, ये ट्वेंटी टू, ये 22 आइलैंड पे गए, उन्होंने एक आइलैंड देखा गैलापागोस आइलैंड, और वहाँ पे उन्होंने देखा कि जो बर्ड्स थे वो सीड को खाते थे, तो ancestral is seed eating. Seed खत्म हो गया तो वो कैक्टस को खाने लगे, इंसेक्ट को खाने लगे, ग्राउंड फिंचेस हो गए, ट्री ड्वेलर्स हो गए। And according to their habitat, according to the food habitat, the shape of beak can be changes, the body size will be different, right? So Darwin finches is the Galapagos Island, they have a common ancestor but now a different type of modified beak according to the food habitat, food habitat. And Darwin finches is a uh, that's a good example of adaptive radiation. So they have a common ancestor, but, but now, but now they have a different type of modified beak and body size according to their habitat. 5 से 13 species of finches is different from the main, uh, finches. They have a size, color, shape and all. तो जैसे जैसे आपके खाने में बदलाव आएगा आपके बॉडी के साइज बदलेगा, इवन थॉट्स भी बदल जाएंगे। Australian marsupials, the Darwin explained that the adaptive radiation give rise to the variety of marsupial, which is a pouch mammals present in Australia. Australian marsupial also show the adaptive radiation, इससे क्वेश्चन आया हुआ है। Adaptive convergent, convergent evolution, analogous organ, same analogous organ वाला ही सारे एग्जाम्पल यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो when convergent evolution is found closely related to the species, they are called parallel evolution. Uh, development of running habit of, uh, deer in two toes, horse for सिर्फ एक टो से चलता है, and two vestigial splint bone.
फेमस बुक फिलोसफी जोलॉजी के Lamarck coined the term invertebrates, term biology was given by Lamarck. Lamarck theory बताती है कि there is a internal vital force theory. Internal vital force theory का मतलब ये होता है, इंटरनल वाइटल फोर्स थ्योरी का मतलब ये होता है कि हर ऑर्गेनिज्म के पास अपना कुछ इंटरनल वाइटल फोर्स होता है और उस इंटरनल वाइटल फोर्स के सहारे उस ऑर्गेनिज्म का विकास होता है। यूज एंड डिसयूज थ्योरी के बारे में अगर हम बात करें तो लमार्क कहते हैं कि जो ऑर्गेनिज्म अपने ऑर्गन को ज़्यादा यूज़ करेगा वो ऑर्गन उतना ही ज़्यादा वेल डेवलप होगा, अगर वो ऑर्गन का कम इस्तेमाल करेगा तो धीरे धीरे ऑर्गन विलुप्त हो जाएंगे। तो use and disuse theory is support the support the atavism, right, support the atavism. मतलब कि देखिए यूज और डिसयूज थ्योरी जो होता है ये क्या करता है कि जब uh, uh, ये सारे विकास हो रहे थे, बड़े बड़े प्लांट हो रहे थे, तो जिराफ ने अपने गर्दन को स्ट्रेच किया और गर्दन को जैसे ही स्ट्रेच किया तो उसकी गर्दन स्ट्रेच हो गई। सांप जो है स्नेक रेप्टाइल्स में आता है, बट स्नेक के पास पैर नहीं होता, बाकी सारे लिजार्ड के बाद पैर होते हैं क्योंकि उसने अपने पैर का इस्तेमाल कम किया है। तो ये सारा चीज़ है, तो यही सारा चीज़ बताया गया है। Natural selection and survival of fittest. Darwin को पहले लगता था कि जो फिट रहेगा वही नेचर में सर्वाइव रहेगा, but this is not true. जो स्ट्रगल करेगा वही सर्वाइव रहेगा। बाद में उन्होंने कहा कि जो स्ट्रगल करेगा वही ही सर्वाइव रहेगा, अदरवाइज नहीं रहेगा। दो टाइप, तीन टाइप के स्ट्रगल होते हैं, इंटरा स्पेसिफिक, इंटर स्पेसिफिक और तीसरा इन्वायरमेंटल। इंट्रा स्पेसिफिक का मतलब होता है कि between the between the same species, same species के साथ अगर स्ट्रगल हो तो that is called intra specific. जैसे ह्यूमन वॉर, किसी ज़मीन के लिए लड़ाई हो तो ये ज़्यादा नुकसान वाला है क्योंकि सेम पोटेंशियल के साथ ये हो रहा है। इंटर स्पेसिफिक का मतलब होता है कि दो डिफरेंट स्पीसीज के साथ हो तो एक तो मरेगा और एक जिंदा रहेगा। और इन्वायरमेंटल का मतलब है कि अगर बाढ़ आ जाए, सूखा आ जाए, बहुत पानी हो, बरसात हो, बीमारी हो, भूकंप आ जाए, तो they are called environmental struggle. Example of natural selection. Natural selection का मतलब है the selection by the nature itself, that is called natural selection. तो रेजिस्टेंस टू द पेस्टिसाइड और antibiotic, the DDT is effective insecticide against the household pest such as the mosquito, housefly, leech, body leech. Within the 2 or 3 years of the introduction of this insecticide, new resistance of mosquito is appear in the population. नए resistance develop हो गए. And according to the natural selection, the variations are continuous, they are helpful for the adaptation of the living organism toward the surrounding. तो मतलब कि रेजिस्टेंस दवाई के भी डेवलप हो जाते हैं और किसी के भी रेजिस्टेंस डेवलप हो सकते हैं। हार्डी वेनबर्ग इक्विलिब्रियम के बारे में बताते हैं तो ये थ्योरेटिकल सिचुएशन है in which the population undergo the no evolutionary changes, उसमें कोई बदलाव नहीं होना चाहिए। पांच फैक्टर कौन कौन से होते हैं? Mutation, gene migration, genetic drift, genetic recombination and mutation. ये पांच म्यूटेशन, ये पांच फैक्टर नहीं होना चाहिए। म्यूटेशन नहीं होना चाहिए। जीन माइग्रेशन मतलब एक आ, कोई भी नंबर ऑफ इंडिविजुअल एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाने चाहिए। जेनेटिक ड्रिफ्ट वही सेम, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म दूसरे जगह नहीं जाना चाहिए बाय रोल बाय चांस। और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नए नए करेक्टर नहीं बनना चाहिए, ये सारा चीज़ है। तीन टाइप के नेचुरल सिलेक्शन होते हैं, स्टेबलाइंग, स्टेबलिंग, डायरेक्शनल और डिस्ट्रप्टिव। स्टेबलिंग में क्या होता है कि एवरेज वैल्यू सेलेक्ट होती है, मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू सेलेक्ट नहीं होता है, ह्यूमन बर्थ बेबी। डायरेक्शनल में क्या होता है कि एवरेज और मैक्सिमम वैल्यू सेलेक्ट नहीं होता है, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू का सिलेक्शन होता है। डिस्ट्रप्टिव बहुत रेयर टाइप है, जब भी होगा ये नए स्पीसीज में डेवलप हो जाएगा। तो the this is also called maintenance evolution, the stabilizing influence of natural selection in environment, वही है जो मैंने अभी बताया था। और इसमें डीडीटी रेजिस्टेंस वाला आ जाएगा, इसमें मिनिमम वैल्यू का सिलेक्शन होता है। तो शुरुआती में कोई भी ड्रग्स हो, कोई भी स्प्रे हो, तो उसका जो आ, उसका इफेक्ट होता है बहुत ही ज़्यादा होता है, कम कम लोग सर्वाइव करते हैं और फिर बाद में धीरे धीरे उसमें रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है, राइट, बाद में उसे रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है। So essential condition for the Hardy Weinberg equilibrium, no mutation, no genetic migration, no gene genetic drift, no random mating and no natural selection. इससे क्वेश्चन आएगा। So when the migration of section of population to the another place, population occur and gene frequency changes from original as well as new. कुछ लोग माइग्रेट करके नए जगह पे जाएंगे तो वहां पे अपने जैसे लोग बनाएंगे and they are called founder effect. The new gene allele are added to new population, these are lost from the old population. Genetic drift roll by chance होता है, यही माइग्रेशन अचानक से हो जाए, है ना, तो कहते हैं। Sometime the change in allele frequency is so different in new sample of population, they become different और they are called founder effect, क्योंकि वहां पे जाके एक नया स्पीसीज उन्होंने बनाया है। तो ब्रीफ अकाउंट ऑफ एवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। The first cellular form is life, earth के ऊपर फर्स्ट सेलुलर फॉर्म आया, है ना। Some of this cell are ability to release oxygen, कुछ कुछ ऑक्सीजन रिलीज करते थे। Slowly single cell organism become multi cellular, काफी समय लगा, स्लोली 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 ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन गए। And by the time by the time 500 million year invertebrate were formed. Active jawless fish probably evolved around 350 million year ago. Seaweeds, few plant exist probably 320 million year ago. Fish with a strong snout have a move uh, into the land and go back to the water. Animals, low fins, evolutionary first uh, amphibian, they live in the both water और uh, amphibian evolve into the reptile और reptile में बदल गए। They lay uh, shelled egg जो कि सन के अंदर ड्राई नहीं होते थे। Some of the land reptile went back into the water, they evolve into the fish like reptile probably 200 million year ago. Land reptile were of course dinosaur is the biggest one, that is called Tyrannosaurus rex, was a 20 feet in height.
Uh, about 65 million year ago dinosaur suddenly disappear on the earth. The reason for the disappearance of dinosaur is unknown. ऐसा समझा जाता था कि क्लाइमेटिक चेंज हुआ इसलिए वो जिंदा नहीं रहे, लो रिप्रोडक्टिव रेट था। Some size of reptiles of era is still today. First mammal is shrew like. Mammals was viviparous, they are protected their unborn young inside the mother body. Mammals were more intelligent and sensing avoid the danger at least, as some mammal live wholly in water like uh, whale, dolphin, seal, sea cow is example. Place of origin Central Asia, China, Java, India, and it has been established that Dryopithecus is the oldest fossil. इस सीक्वेंस को याद करना है तो डरा हेन से याद कर सकते हैं। डरा हेन बताता है कि the first is Dryopithecus, R is Ramapithecus, A is Australopithecus, S is the Homo habilis, Homo erectus, Neanderthal man और होमो सेपियंस। इस सीक्वेंस से काफ़ी प्रश्न पूछा जाता है और इस सीक्वेंस से आप आराम से कर सकते हैं। Dryopithecus, they have a more ape like heels, the heels in the erect like structure, knuckle walker होते थे और रामापिथेकस uh, थे। और इसके आगे दो तीन चीज़ें हैं वो पढ़ लीजिएगा। That's all, thank you so much.